हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही चटपटा और बहुत ही टेस्टी नाश्ता, जिसे हम बनाएँगे उबले हुए आलू और सूजी से। तो बहुत ही टेस्टी लगता है। चलिए शुरू करते हैं। तो ये हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे और इसमें एक कप हम सूजी ले रहे हैं। उसके बाद एक कप पानी हम इसमें डाल देंगे और ये चार चम्मच दही है छोटे चम्मच से, इसे भी डाल देंगे। उसके बाद नमक डाल लेंगे इसमें स्वाद के अनुसार। उसके बाद हम इसमें तेल डाल लेंगे। रिफाइंड ऑयल है तो एक चम्मच डाला है हमने। उसके बाद इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये आप देखिए बिल्कुल पेस्ट बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो इसे एक बाउल में डाल देते हैं। तो ये आप देखिए बिल्कुल ऐसे ही पेस्ट हमें चाहिए। तो उसके बाद हम इसको, अब हम इसे ढक के रख देते हैं। तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो ये कढ़ाई हमने रख ली है और दो चम्मच हमने रिफाइंड ऑयल इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा हम जीरा इसमें डाल लेंगे और थोड़ा सा हम कड़ी पत्ता डाल रहे हैं और एक प्याज हमने बारीक काट लिया था लंबा लंबा, उसको भी डाल देंगे और इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल हल्का, थोड़ा सा ही कलर चेंज करेंगे हम इसका। उसके बाद दो हरी मिर्ची हमने बारीक काट दी थी, उसको भी डाल देंगे। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे और ये हल्दी पाउडर हम डाल रहे हैं, छोटा चम्मच से आधी चम्मच। और ये थोड़ा सा हम वो डाल रहे हैं टमाटर केचप जो होता है, सॉस जिसे बोलते हैं, तो दो चम्मच हमने ये वो डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा भून के। उसके बाद ये दो आलू मीडियम साइज़ के हमने ऐसे ही मोटे मोटे वो कर दिए थे कांटे से, तो उसको भी डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो एक दो मिनट के लिए हम ये आलू को ऐसे ही भून लेंगे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए। तो बहुत ही टेस्टी नाश्ता ये बनने वाला है। तो आप वीडियो को स्किप ना करें, आप देखते रहें। तो हल्की सी धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे, इसे भी मिक्स कर देंगे और इसे ठंडा करने रख लेंगे। तो ऐसे करके ये उसके बाद आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो ये हमने जो बैटर बनाया था, इसमें हम थोड़ा सा मीठा सोडा डाल रहे हैं, हल्का सा ही डालेंगे और थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे, साबुत जीरा जो होता है। और इसको अच्छी तरह से फेंट के बिल्कुल एक ही साइड को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसको। तो ये देखिए आप, तो ये बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। उसके बाद ये पैन ले लेंगे, पैन में हम हल्का सा तेल लगा रहे हैं, बिल्कुल हल्का सा ही लगाएँगे। और एक करछी से भी थोड़ा सा कम है बैटर, उसको हम डाल लेंगे। गैस को हम मीडियम पे ही रखेंगे और इसे हल्का सा फैला लेंगे, पतला ही बनाएँगे इसको, ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे। तो ये आप देखिए क्या जाली बन के बिल्कुल तैयार हो गई है।
तो उसके बाद हम थोड़ा सा बनने के बाद इसे ऊपर से ड्राई ड्राई हो जाए, उसके बाद हम थोड़ा सा सॉस इसमें लगा लेंगे। तो ऐसे करके उसके बाद हमने जो आलू हमने बनाए थे, आलू का मसाला, उसको हम ऐसे करके ये एक साइड में रख लेंगे। थोड़ा पतला भी आप बना सकते हैं इसको, आलू को थोड़ा कम भी लगा सकते हैं अपने हिसाब से, और इसको ऐसे करके हम पलट लेंगे। तो ये आप देखिए, आप कभी भी इसे बना के तैयार कर सकते हैं बच्चों के लिए, बच्चों का तो बहुत ही मनपसंद है। तो ऐसे ही हम सारे बना लेंगे। तो ये आप देखिए, हमने सारे बना के बिल्कुल तैयार कर दिए। तो अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। तो ये आप देखिए, आप चटनी के साथ, हरी चटनी या चाय के साथ ऐसे ही भी खा सकते हैं इसको, सॉस भी लगा हुआ है। Thank you.